हेलो एवरीवन, चलिए बात करते हैं Wrist Watches को लेकर, कुछ क्लॉक्स को लेकर। क्या आप जानते हैं कि आपके बेडरूम में लगी हुई क्लॉक, आपके हॉल में लगी हुई, मेन हॉल में लगी हुई क्लॉक, आपके स्टडी रूम में लगी हुई क्लॉक डिफरेंट डिफरेंट किस तरह से इंपैक्ट डालती है? देखिए, जो क्लॉक आपके मेन हॉल में, ड्राइंग रूम में लगी होगी, वो आपके फैमिली मेंबर्स, सभी फैमिली मेंबर्स पे इंपैक्ट डालेगी। और जो वॉल क्लॉक आपके बेडरूम में लगी होगी, वो हस्बैंड वाइफ जो कपल उस रूम में रहता है उस पर इंपैक्ट डालेगी। और जो वॉल क्लॉक स्टडी रूम में होगी, वो कहीं ना कहीं वहाँ स्टडी करने वालों के ऊपर इंपैक्ट डालेगी। तो वॉल क्लॉक ड्राइंग रूम में डिफरेंट, स्टडी रूम में डिफरेंट, बेडरूम में डिफरेंट होती है। क्या आप ये जानते हैं उसके जो फीचर्स हैं, एक छोटे छोटे फीचर्स जो कुछ ना कुछ कहानी कहते हैं इंसान के बारे में, उसकी लाइफ के बारे में, उसके टारगेट्स के बारे में, उसके सक्सेस के बारे में, उसके फेलियर्स के बारे में कुछ ना कुछ कहानी कहते हैं। तो हमेशा ये जो वॉल क्लॉक्स है जो घर पे हम यूज़ करते हैं, जो वॉल क्लॉक्स हम अपने ऑफिस में यूज़ करते हैं, इसमें भी डिफरेंस होता है, इनके फीचर्स में भी डिफरेंस होता है। ये कहीं ना कहीं human behaviour, human mind pattern या कह सकते हैं थॉट प्रोसेस पर असर डालती है। ये आप ही के चुनाव, आप ही की चॉइस से लाई हुई, आप ही की लाइफ में ये वॉल क्लॉक लाई गई है। इसे आप ही ने परचेज किया है, इसे आप ही अट्रैक्ट करके अपनी लाइफ में लेकर आए हैं। तो कहीं ना कहीं आपका, आपके थॉट प्रोसेस का इंप्रेशन आपके Wrist Watch में या आपके वॉल क्लॉक पर होता है। एक वॉल क्लॉक को देखकर बताया जा सकता है कि इंसान का थॉट प्रोसेस क्या हो सकता है, क्या पर्सनैलिटी है उस इंसान की, उसके रिलेशनशिप्स के बारे में, उसके एजुकेशन के बारे में, उसके फाइनेंसेस के बारे में, या डिफरेंट डिफरेंट फील्ड, उनके बारे में बताया जा सकता है कि किस टाइप का इंसान हो सकता है ये, क्या इश्यूज हो सकते हैं, क्या सक्सेस इसने हासिल की है अपनी लाइफ में, क्या फेलियर्स ये झेल रहा है या झेल चुका है। ये कहानी कहती है इंसान की वॉल क्लॉक, Wrist Watch एक तरह का ये माइंड मैप है, एक तरह का माइंड पैटर्न जो होता है, एक थॉट प्रोसेस कह सकते हैं जो इंसान का होता है, वो कहीं ना कहीं उसकी Wrist Watch में, उसकी वॉल क्लॉक में सामने आ जाता है।
अगर तो कहीं नेगेटिविटी किसी के माइंड में होगी, वो नेगेटिव थिंग्स उसके वॉल क्लॉक में, उसकी Wrist Watch में सामने आ जाती है। और वही अगर कुछ पॉजिटिव होगा तो वही पॉजिटिविटी उसकी जो Wrist Watch है, उसकी जो वॉल क्लॉक है, वो कह देगी, कहानी कह देगी उस इंसान के बारे में कि ये इंसान सक्सेसफुल है, सब कुछ बता देगी, पॉजिटिव नेगेटिव सब बताती है वॉल क्लॉक, Wrist Watch. तो इस तरह से होता है ये, कहीं ना कहीं लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, कुछ numerology काम करती है, कुछ एस्ट्रोलॉजी कनेक्शंस काम करते हैं इसमें, और कुछ न कुछ इंट्यूशन काम करता है। इंट्यूशन, कोई vibrations, negative vibrations, positive vibrations, हर चीज काम करती है इस Wrist Watch एनालिसिस में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बात करेंगे कुछ और Wrist Watch के बारे में, क्लॉक्स के बारे में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।